प्रभू दाविता नवाद कार्टियां। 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 बटकेदानिया शोलिएं सिगें तेहने दूस्टातभाइज भूत टेग्षी गाना तो मैं एक वरी चार्चट लेके अज तो आठ नौ मिन पहला चार्चट लेके आई ता डूस्टातभाइज नी उंदाता ज़िक मुईनु दूसरी वरी 18 सौन कराया ता बच्चेदानि तेह परभू ने चंगाई दिती नगाम आगी और चाप चते आदी आई सगी और आई यह मैं गवाई दिम्या ते चाप चे दूसरी विरी आई यहां बहुत परभू रता नहाद कार दिया परभू ने चंगाई पर अलेलुया और आपकी जो कौन है वो जिसके रिसुलिया थी नां आल्टर सुन कराया और उसके तीन रसोलियां थी तीन गांठें थी टूमर थे यहिश्य और जब उसके लिए इन्होंने प्राफन मिंपन च्ब्राफन कराया और अलेलुया है तो तीन गांठें थी और प्राफना से यह ऐसी कहानी नहीं है पहले वाले अल्ट्रसॉंड में वो तीन गंठे हैं और बाद वाले अल्ट्रसॉंड में वो तीन गंठे नहीं हैं किसे ने चंगा किया प्रभू येश्व मसी ने प्रभू हालेलुया सभी को जैम ऐसी की मैं अपने बेटे की गवाई देना चाहती हू जब मेरे डिलिवरी होने वाली थी, तो दाक्टर ने कह दिया था कि इसके नॉर्मल डिलिवरी नहीं होएगी, तो मैंने प्रात्ना की वहीं पई, और सबने मेरे लिए प्रात्ना की, मम्मी ने भी की, इसलिए मेरे नॉर्मल डिलिवरी होगी, पर मेरे श्रका दन्यवाद करत तो सब लोग जो छोटी बेहन की भी हmorग अधिया। मेर snara की लड़गा हुगा ये तो मेरेคुछ भी नी था हो अगा होगा और विसकी थानषा नी हो Éiska का बढूंगी तो मेरे डौक्टरมา से ने यहाई करूंगी कि यहां कुछ नहीं कर सकते तो मैंने दवाइज छोड़ दी देड़ी दिन दवाइए खायती डेर्ड मेने दवाइज घाई जा थी इसके बाद में दवाइज बंद कर दिया और मैं स्रिप परमेशन से बिश्वास करती थी और मैं यहां चल्च में आई चल्च का मुझे पता परवु का जादी ऑनके थारा चाल और दूसरी मेरी यह गवाई कि मेरे लड़करू का आज तीन मैने का हो गया जो परता दिन ओ गया जुकर पर नहीं है अगले शुक्रवार को मेरे ओप्रेशन अचा था कि मेरे श्खाती मेरे बर घर टे पाता नहीं का इक जो भूस वाओ ड निखाली, मेरे बच्चा जब से हुआ है, जब से भूत रोता है, मैंने बहुत दोक्टर को दिखा दिये पंड मेरा दिल यह गवाई देता था कि परमिश्री से चंगाई देगी तो परमिश्री की पास ब्हुन में आज से लेकिआ यू, यह पहली बार आया है, परवु ने से सारी चीरियों से आजात कर दिया और परवु इने से नहीं स्थामत दी विश्वास करती में परवुका धनेवाद मैं अब मेरी जेट की लड़की की साधी आठ साल होगे होए तो उसको सारी जगे दिखा लिया उसका बच्चा नहीं ठेहरा उसके तो डॉक्टर नीक ने दिखाया तो डॉक्टर नी बोली किसकी नाम बच्चा दानी की टूब बंध है और मैंने चर्च में पांच-छे मिनों स उसका नाम लिखुआया उसकी प्राथना करी तो उसको डॉक्टर नी से दिखाया अब गेकल पर्शू तो उसको पर्भु की दिया से दो मिनना है मैं पर्भु का बहुत-बहुत धन्यवाद करती हूँ मतलब दर्द होता था और गांट बन गी थी बच्चेदानी के पास तो डोक्टर ने इसे कहा कि इसके बच्चेदानी भी निकालनी पड़ेगी खराब होगी है और यह नहीं मतलब गांट भी इसका प्रेशन करना पड़ेगा तो फीर उसके एक ही लड़का है तो फीर वो मे प्राथना करना फिर मैंने प्राथना की उसका प्रेशन हुआ सिर्फ गांट निकाली उसकी और बच्चेदानी बिल्कुल ठीक है वो बिल्कुल अब सही है मैं प्रभू का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूं अलेलुया रब के दासों को भी जैम सी की और ब्रभू ने हमारे जीवन में बहुत सस्ते मेंमारी ब्रहुत याशिशस है और जमें मुझे गोवर्म्मेंट ज्यो प्र. अदी थी और दो फैजियर उन्निस में में प्रभू की दया से हमारी शादी हो गई जो प्रभू को शक्षिमानकर और प्रभू के दास के दवारा हमारी शादी होई और बहुत अच्छा प्रवार प्रभू ने दिया है मैं धन्यवाद करता हूँ और इस नए साल में अभी जन्वरी मिना खात्मी नहीं हुआ था कि प्रभू ने हमें आलटों से श्विफट गाड़ी लेके दिया है बहुत बढ़ी आशिश दिया है मैं प्रभू का धन्यवाद करता हूँ सब कि जैंसी की प्रभू के दास को भी जैंसी की मैं गवाई देती हूँ जब मैंने नाम नहीं लिया था तो मैं बहुत ही मेरे घर पे गरीबी करजे में थी और जब से मिने नाम लिया मैं बहुत आशिश हूँ मुझे प्रभू ने नोकरी दी, मुझे अच्छा घर मकान बना कर दिया और मेरे बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़ रहे हैं और अंदर तक चोट लगने ने दी मैं प्रभू का बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ सभी को जय मशी प्रभू ने हमें जब से परमेस्वर में आया हूँ तब से बहुत सारी आशिश दिया है घर पे हमारे घर द्वार कुछ भी नहीं था हमारे चेपर भी नहीं थी लेकिन परमेस्वर ने हमें कि छपपर पहले दिया तर फिर सफ़ी जगह पर मकान दिया भर पास अपकर दुकान बहुत है प्रवकर दुकान किरायब दे रखा हूँ और यहां भी परमेस्वर ने आशिश दे रहा आप अपने तेरह तारीक को लड़कर के जनम दिन था उस दिन पर में सोने उसो गाड़ी ले कर दी है आप पर में सर बहुत सारा धन्वाद जता हूं अलेलुया एक सीडन्ट हो गया था हूं अर जिस जगह पर एक सीडन्ट हूँ था और आउपस की लोग बता रहे थे किवांपर आज तक कोई भी नहीं भचा सो पहली बार मेरी मम्मी और भाई वहां से बच कर आई है इसलिए मैं परमेश्वर का धन्यावाद करती हूँ कि इनों ने मेरी मम्मी और भाईयों को बचा लिया और दूसरी गवाई मेरी ये है कि मेरी भाबी के बेटा ही हुआ है सो परमेशूर का धन्यवाद करती हूँ हलेलुया मेरे पेट मेरे पेट में ज़्यादा दर्द था तो मैंने फादर जी से प्रेयर करवाया तो एक गंटे के अंदर मेरा दर्द सही हो गया और मेरी दूसरी गवाई ये है कि मेरे को जाती परमान पत्र बनाना था तो उस फारम पे साइन नहीं हो रहा था हम चार साल से उस फारम को लेके घूम रहते तो आज जाय मसीजी की किरपा से मैं परभुजी का धन्यवाद करती हूँ नहीं परम ममारा बनके त्यार हो चुका है हाईलेलुए कि पार्टर नोवी जैएंशी मैं बहुत बुमार थी फौन ते पराथना कराई पार्टर थो ते बहुत मेरे पेट मां दर्द था उट्टी खती उट्टी आ जाती थी अरे देश्त भी बहुत जोर के लगे थे मैं पराथना कराई है पर बुजसु मसी की पास्टर से ते अबी बलकल ठीक है मैं ठवंजाएप से आई हैं सारे नवेन बायन जाय मसीजी मेरे काल पूरा मुवी गाओ चका थी बलाड वी पी बहुत जादा वर्ग गया सी है सारे गंड़े गंड़े बढ़गी आसी हैं ता मैं ता नवाद करती है पर मेशर दा मैं सही सलामता मेरे पती दी जड़े जखम सी ओ हाट गया है हाले, मेरे बल्वेन सारे नवे जाय मसी दी मेरी गोई ये कि में जड़ो उपवास रख दी सी ही और मैं पराहट नचेही मांग दी सी कि ये शमसीय मेरे गंड़े बाशाध दी और मैं ये शमसी ने ग्यार पाशादी ती कि मेरे किया आज़ में गवाई देन चाहाँ ए मिनल वी साल होगी जिक जो ऑना मेरे Πाती जी सी बहुत जादा केते ठाट्रवपे मुझा चाहार पीं khitha नहीं किसे दी गाल नामने सी कि मैं परमेशर मुरे रोरो के प्रात्वा खिती फ्रमेशर किस दिन मेरे शिफा देंगे मेरे पति गिस दिन ख्ञा भी खेनगा मैं तेन में लगा तार प्राफ नंकिती लगा तर उपास रखे मैंगा परमेशर चाहता है तो मेरे पती ने दारूशारती और टीवी तो शिटकार अपाले में एक प्रसंट वी दवाई ने बहुत वड़ी आश्षिश दिती है मेरे पती आश्टम औस जगह ते बैठा आश्टम गवाई देर वस्ते की त्यार ने होई लाधा प्रमेशर तामाल करते हैं कि मेरे ने प्रैक्टिकल था तो मेरे को वाईवा देने में बहुत जादा डर लग रहा था एक्जामिनर ने जो क्योस्टिन किये मैं सोच रही थी मैं कैसे बताऊंगी लेकिन प्रभू मेरा होसला बनकर मेरे साथ रहे मैं प्रभू का धन्यवाद करती हूँ मैं सारे अंसर अच्छे से एक्जामिनर को सुनाएं मैं प्रभू का धन्यवाद करती हूँ और एक बात हो रहा है कि जब मेरी फ्रेंस है ना वो जब उनका एक्जाम होता है ना तो वो कहती है कि तू अपने जीजस को बोल दे वो हमारी मदद करेंगे और ना उनका भी विश्वास आगे बढ़ रहा है मैं उनके लिए जो भी कहती हूँ ना परमेशर इनके लिए कर दे इनके विश्वास के नुसार इनके साथ हो जाए तो वो सच में हो जाता है, मैं प्रभू का धन्यवाद करते हूं, प्रभू मेरी बातों को माल लेते हैं और मेरे साथ रहते हैं, हर पल, हर पल साथ रहते हैं मेरे को महसूस होते हैं कि प्रभू मेरे साथ चल रहे हैं प्रभु का बहुत बहुत धन्यवाद, हलेलोया हलेलोया मेरまमा की गवाई है कि मेर ममा ना किन्नों तोड़ने जाते हैं तो भाँ से बहुत उंचा पेड था उसके उपर से निच्चे गिर गे थे ममा को चोट नहीं आए, मैं प्रभु का धन्यवाद करती हूं बहुत बुरे तरीके से गिरे थे, ऐसे लोग हरान होगे कि इन को कुछ भी नी हुआ, बहुत बुरे तरीके से गिरे, इतनी उन्चे सी गिरे तो भी ममा को कुछ भी नी खो, खरोच भी नी आय, मैं प्रभु का धन्यवाद करती हूँ, Хालेलुटी. कुछ दिन पहले मेरे कमर में बहुच ज़ा दाद होता है, तो मैंने जब अशरा करवाया, उसमें डोक्टर दिपताया, इसके जो डिक से की प्रोलम हो गई और मनकश गाब हो गया, तो घरपे पास्टे जी प्राहना करने गए तो जो मैंने प्राहना करवाई उसके बाद जब शनिवार को हम गंटा की एक गंटा प्राहना करते हैं प्रेर करते हैं तो मैंन गुटने टेक के परमेशर से रो रो के प्राहना करी कि मेरी हडी ये बिल्कुल मन का ठीक हो जाए तो मैं झाज परमेशर आप तो हड़ी नहीं जोडने वाले परमेशर हो तो परमेशर ने दर्षं दिखाया परमेशर ने कालो मैचंग यह देता हूँ है जे हाथ करके तुम ए उसाइस को घ्रैंड किया और आज तक मेरा कमरे जडा बिल्कुल ठीकर बिल्कुल आख में दर्दें ह मैं परमेशिका बहुत बहुत दन्यवाद करती हूँ मेरी दमाग दी नाड़ा चलन लागी हैंसी मैं दवाई बहुत लिद्टी मिनु राम नहीं है फिर मैं कि मैं अगवाई दूँगी जाके चंक तगारी चर्च च ते मेरे राम आवना चाहदी है मैं रो रो के कोष़ जादा इकिए रहिं पोट जादा ता मिनु अणा चलन लागी हैंसी है मैं क्या किती मैं ऱगं मी कघनाग पाघल मैं निए तो मैं कि अदी मैं अग mix ड़े ली थी नह आहिं रहें प्लगूल पताई नी लागेदा कर दोदे हों जिया आजे उने जमाई बिलकुल साहर ने जया मसी गुज़ा वर पाश्टर जीनू जया मसी तथी दौन्यवाद सारे संद्थन जंगत दे मैं भूत मेरना बलाड़ वाद दा शी मया चाह्मा भाच दिने उन्या अक्या पर्भू जीनूंव जी तूविंषंड और जर्च चैनत मैं अगवाई देमा इंतूर रखन बाड़ा ए कि मेरे बेटे देगवाई दिन ईय। कृषय दिन होगे मेरे बेटे खार बहुत है यamosल देख का नो च्षा है थार्क बारए ठाच पाद है То ते मैं सोच्चा मैं का भी मेरा बेटा है मैं करी यंदा ते वे बार बेठा ते मेरे ना भी एक पानी आगा ए मैं रॉण लागी बेटा ते डो जानी तंदर ले तो चल लिए भी अधि लगता है यह मोड़ गया सिमर बड़े बेटे दिया ते असी चाक के तहनु जो दो मन्ज ते बचन में जी चाती तरा करते मैं परमेशिवर के में नू पढ़ना नी ओंदा पर बू तो ही है नू बचाना वाला ते रहे वचना चलिए लिखे कि तरह दर्मिदान सो बचाया जाए गा परभू मैं कहा है मेरे बेटे नू बचा फेर मैं ते मिन फटा-फटा पटा में बचाना वे पर मैं किस दा फोन मांगके ते मैं दवादा मैं थे चर्च दे विच वा फोन कीता है पैंजी ने फोन चेकिया फिर न तो प्राथना करवाई मैं ते मेरा बैटाओ से विल ठीक हो गया फिर ना हलेलुया बोल लागा जोर जोर दी ते कंदा परभू आगया मैं परभू आगया परभू ने बचाया मैं परमेशु दा बहुत न्यावाद कर दिया कि मेरे परमेशुर ने मेरे बैटे नो बचाया गुआए देना चाहती हूं कई दिनों से हमारे घर में लड़ाई जगड़ा बोत रहता था तो मैंने पैस्टर नी दीदी से बोला भी मेरे लड़ाई जगड़ा रहता उसकी बचाया मेरे बेटा टैंसरे मेरे ता चोटा बड़ा वाला तो इसके गले में इतनी बड़ी घाट होगी तो मैंने दीदी से प्राधना कराई हो बिल्कुल ठीका मैं परमेशुर का बहुत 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 ने वाज करती हूं औरे गवाई ह तो मेरे इतनी बड़ी पेर के गहां ठोगी थी तो मैं सन्यवार को आना चाहती थी उपवास रखके तो मेरे पती मुझा आने नहीं दी दिया तो मैंने अफसी एक वाला तेल पेस्टर जी से लिया हो तेल लगाया और मेरे काट काइब होगी मैं बहुत पूजर नमाज करती सबको जय मसी की मैंने पिछले संडे दसमास दिया इस साल से मैंने शुरू किया है दसमास देना और आज सुबह जब मैं उठी तो मैंने मुबाइल देखा टैम देखने लिए मुबाइल चका तो उस पे मैसीज आये हुआ था मैंने मैसीज बढ़ा तो उस पे 15,000 रुपे अ मैंने फिर मैंने इस वो पैसे ऐसे निया है मैंने परमेश्वर के लिए दसमास निकाला इसी लिए ही वो पैसे परमेश्वर ने मुझे कई गुना जादा करके दिये हैं और हमेशा संडे के दिन ही मुझे आचीश मिलती है चाहे मुझे घर में कोई चीज लाना है चाहे आता है पर मेश्का बहुत बहुत निवाद करती हूं हलेले का गुर्दा जो था वो शूख गया समीर के तो के मम्मे के ना नाडबालोक ते पेर की तो प्रेटाव पे फोनगा प्रातना करवाई और प्रभोश्व मसीजी ने चंगाई ती मैं परमेश्य का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ हालेलोया पर गांठ थी तो पास्त जी से प्रातना करवाई और प्रभीश्य मसी ने चंगाई दी मैं परमेश्य का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ हालेलोया तो कैसे भैन के गांठ थी शाती पे प्रभू ने उसे बचाया प्रभू का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूं अलेलूया अलेलूया सब को जेम सी की दो मिने पिले मैं इतना तकड़ा बिमार हो गया था मैं यानिके कोमा में चल गया था बचने की उमीद ही बहुत कम थी दोक्टरों ने जवाब दे दिया था डोक्टरों ने कहा गरवालों से के इसको ले जाओ और गर पे सेवा पानी करो तभी मेरे पिता जी आये पास्टर जी के पास, किता लड़के की बचने की उमीद बहुत कम है, बहुत जादा कम है, इसके लिए प्राथना करो, और पिता ने, पिता से पास्टर जी ने प्राथना करी, इतना भी सेख हो या, मुझे पर इतना भी सेख हो या, कि मुझे दूसरे उस्प्रम में लेके गए और वहां डॉक्टर से का भै इसको देखो आप उस डॉक्टर ने भी का कि ता मैं 20 मीट तक देखूंगा इसको बच्च का तो ठीक है नि तो आप अपने घर ले आना इन्होंने का चलो ठीक है बचे का तो हमारा मरेगा तो हमारा तो इधर पाश्टर जी ने प्राथना शुरू करी चर्च के अंदर उधर मेरा ट्रीटमेंट शुरू होगा डॉक्टर ने देखा 20 मीट तक सही है ये फिर ओट ट्रीटमेंट बढ़ाया वो 30 मीट हो गया फिर आदा गंटा हो गया करते करते वो केता है मैं समाल लूँगा इसो अब यह मेरे अवाले है उधर खुदा ने मुझे पर इतना भी से किया इतनी आसिश दी कि मैं मरता मरता बच गया और खुदा ने मुझे बचाया मैं खुदा का इतना दन्यवाद करता हूँ के बहुत ज़्यादा दन्यवाद करता हूँ हलेलुया और मेरी गवाई यह है कि मेरा पोता कल शकूल में गया था तो किना में गणे सारे बच्चे थे उपर छट के उपर आज वो 26 जनरी एगी तो किना में पता नहीं कैसे में को किसी ने उठाया तो मैंने क्या मैं कि बेटे तुझे पिता पर बेश्वर ने उठाया और मैं कि तेरे को चोट नहीं लगने दी उपर के उपर यह आपको उठा लिया के रहा हा ममी जी मैं परभू जी का बहुत-बहुत दन्यवाद करती हूँ और अमरे पाश्टर जी को भी बहुत-बहुत दन्यवाद मेरी च्यार मालोड यहां पर मैं ठीक हुई च्यार चंगाई मिली आज पांचे मिन यहां पर आई थी तो पहले मेरे पती जी में बुन की बुराई नहीं करना चाथी खुब पीटते थे मेरे को लेकिन सब नंबर वन है कि मेरे को ने पती जी ने पीटना बंद कर दिया नंबर दो कि मेरे बेटा इंजनेर का कोर्स कर रहा है पतना मेरे को टेंशन दी कि कहां कोलेज मिलेगा पतना वो कोलेज उसको मिल गया ओर ठीक थाक है ओ नंबर तीन, कई टाइम मैं बुख़ी रहती थी और इस रंटी के गर पे जाकर मैं खाना खाती थी, हलांकि मेरे सब कुछ है लेकिन मेरे पती जी कोई कारण के कारण मेरे को पीटते थे, आज हमारे चारों बेटां के अंदर, दोनु बेटों के अंदर पती आज मेरे को काया कि जा तू खुशी-खुशी जंडा भी लेहरा कि ए स्कूल में और जाओ आपे भी जा वो तू तेरा टाइम पस कर किया इत्ति यहां से आने के बाद मेरे को बहुत चंगाई और गवाई हुई है है अजिए यह जए सिर्फ फोड़ भूर अटने मोटर सैंकल दिया जाने दिया तो बहुत बहुत अबन्यवाज करते हूं हलैosaurus बत्यों को जा हुएं कि अदिब की बार्सरीं सब्सिक्स, सबसरे सिलब करता हूँ, बाकिस सारों कोई जांड की बूदवार की बुदुर्स, कि मैं बुदुर्बार जाहें.. बुद्वार को जब मीरा तो मेरे स्कूटी इतनी स्लिप होगी बहु जादा मैं जोर्च गिरा हूं ते सारे लोगों ने मज़ ठाया मेरे पंसली में हलका ज़र दर दाया है मैं प्रभू में तो नाचना आगा है मैं प्रभू को दन्यवाद करता हूं उस सब आज जब मेरे से प्रभू मेरे साथ साथ चलता है प्रभू का दन्यवाद करता हूं जय मस्थी मैं अभी अभी खड़ी प्रातने में ठीक हूई हूँ अभी अभी दुष्ट आत्मा ने मुझे बहुत बुरी तरह से जगड लिया था और मैं खड़ी प्रातने में प्रभू येश्यु मस्थी के नाम से ठीक हूई है हैलेलुया और मेरी भांजी है जिसका पैर पहले शुमसे के नाम से हैलेलुया और मेरे मामा जी के लड़का है इसमें इतने दुष्ट आत्मा इतने साल तक रही कितने लगो रुपे लगे मेरे मामा जी भी खतम हो गए फिर इसमें जिन बताया जिन दै इसको सांक्रों से इतना बांद के रखते थे दस दस आदमी पंदरा पंदरा आदमी इसको गाड़ी में गालके कभी कहीं ले जाते कभी कहीं तो अब यह ताप इनिया तो सांक्रे को तोड़ देता और इतना मतलब लहु लुआन हो जाता बहुत हमारे गाहँवारे सारे परेशान हो जाते इससे बहुत इलाज कर रहे कहीं नहीं आराम है एक व उसी दिन से दूष्ट आतमा जो भी जिन था जो भी ब्यांकर दूष्ट आतमा थी वो दूर हो गी परभू इसको नया जीवन दिया मैं परभू का बहुत बहुत देने वाद करती हूं संकलो से बंते थे नहीं पुष्णा जोब बोई तो किस लिए बंते थे अब जोब देते थे तो करवल संकलों से बंदेते थे और अब किसने चंगा किया इसा मसीने अप्रभा इश्यों मसीने किया अजी मैं नशा करदा सी गई इमेडिकाल नशा बहुत करदा सी गए नशा जूट हूथ देख्या प्रोग्राम मैं थे आया मी एक दो वारी पहला ते बाच मैं कुमन को फैदा नहीं हो ऐसी बहुत वेख़ए रब में जूर बंदा में जूरी कारणा मेरा सार्दानी बहलको लिए ते मैं उते बेख़ा दर आप जूट ऊच फूंते ते एक दिन की होया पाइटर जी दे चली एंदा सी बचन चली एंदे सी गे ते मैं दना कि या देखी एंदा सी पाइटर जी ने आख्या वी जो भी कुई नशा करदा है वो दे बंदा ना जो टोट जान गे या वी है ते लीते जोंक हो ली एचिते लेके ते बैठ बैठ जावी तिमाधा देखिया थेड़ी ने दिरीते बेठा ते पाइट अका बंद कार लिह अब आए डासर स्विनेदा यह कमाना कार लू परासना किती मेनग रिभावा कन आ चाटन का लागा कैश सceptions कोई गोड़ी दवाई नहीं लई मैं नशा शड़नवास ते कोई दवाई नहीं लई किसे डाक्टर कोड़निंग या कोई मैं तो खलीफ नहीं आई सारानुजेंसी मेरी गवाई तो मेरे जीवने बहुत जादा होई है प्रभू ने बहुत आसेज दिया है जब मैं यहां आया था मेरे पास कुछ भी नहीं था सिरफ पांसुर्वे मेरे पास थे जब मैं बॉंबे से यहां आया था और प्रभू में भी नहीं था सेतान का भी ब जीवन में इतना बड़ा काम हुआ, कि जिस दिन में घर पे बेठा था, पदा नहीं कैसे मेरे मन में आई कि मैं चर्चाओं, और उस बुदवार का दिन था, जिस दिन बुदवार को परातना होते हैं भीमारों के लिए, मैं आया, उसी दिन मेरे यहां पर बेठा में परमेश् और ने आते ही, इतना काम किया, कि मेरा काम बिल्कुल भी नहीं था, उस काम में मेरा बहुत ज़्यादा बरकत होती गई, और जब मैं बिल्कुल भी इसके अंदर, परमेश्वर के अंदर और ज़्यादा बढ़ना जाता था, परास्टर जी ने मेरे सर पे हाथ रखा, कि पर्मेश में नहीं नहीं दो सबस्क्राइब करता हुआ राइंगाँ उसकी भी मेरे को आस नहीं थी पर्मेश मेरे को मसीन दी मेरी मिसेंच को भी डॉक्टर ने जवाब दे दिया है और भी कि यह बच नहीं पाएगी इसके हेड़ 1988 को गया था जो उनके पांच चाहिए था प त्याहे बूराएंद wypोोर्बूरासे भिता करें उसका हम्हारा पास्टरूजी घुने मेरे जीवन मेरे ने मेरे थैँ जाहते हूं। कई दिनों से हमारे गर में लड़ाई जगडा बोत रहता था तो मैंने पेस्टर नी दीदी से बोला हुई मेरे घर में लड़ाई जगडा रहता उसकी बजा मेरे बेटा टैंसर में रहता था चोटा बड़ा बला तो उसके गले में इतनी बड़ी गांट होगी तो मैंने दीद को आना जाती थी उपवास रखके तो मेरा पती मुझे आने नहीं दी था तो मैंने अफजी एक वाला थे पैस्टर जी से लिया हो तेल लगाया और मेरे काठकाई भोगे मैं बहुत बुदर नवाज करती हुए दे रही है मेरे बहु है ना उसकी बाभी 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 बहु प बहुत बहुत भух धन्यवाद करती हूं और ऱौयो रहे है मैं बाश्ट जी ने शर्णा मेरे से लिए कर पर एक पूरा हम्हें सोच ती रही है मैं कैसे कुराओंगी कैसे में बोलूंगी ऑर मैं पार मैंनी जानती मैं करती हूं horizontal म करता हूं गर मैं नी जानती पर कैसे करती इसकी प्राथना कराई बिल्कुल जंगी अप्रभू का बहुत बहुत धनेवाद एक वाई और देना चाहती हूँ मेरे पती कभी भी यह आते नहीं थे तो मैंने पाश्टर जी से प्राथना करवाई भी आने लग जाए पिछले संडे आये थे प्रभू का बहुत बहुत धने हलेलुया सब को जय मसी की यह शिश्टर बता रहे हैं इनके पंदरा साल से गांट थी चाती में और यह पिछले से पिछले संडे आये थे पाश्टर जी से प्राथना कराई और जब यह घर गए तब इनों देखा वह गांट गायव थी इनकी तो यह पिछले संडे आनी पाय तो यह आज अपनी गवाई दे रहे हैं पर मेशवर बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं पुझे अभी तीन ही हपते हुए हैं बहुत ही कष्टों ने मेरे को घर रखा था मेरा छोटा भाई जो मसी में है उन्होंने मेरे को बहुत बार सलदी के तु मेरे साथ चल प्रभू क आत्मा ने घर लिया और हमारे घर में खाने पीने के विवान्दे हो गए प्रभू की ऐसी किरपा हुई प्रभू हमारे वीच आए हमारी बच्ची को सामर्द दिया मेरी बच्ची को अच्छा किया मेरी बच्ची सुर्गय परमेश्वर ची हमें आपकी जरूरत है आपके ब दर्शन देंगे, आप बात करेंगे, लोगों के प्रशनों को उत्तर देंगे, सरगदुतिने दखाई देंगे, होईतरात्मा बहते जल की नदियों को देखेंगे, अपने घरों में ये परविश्वची आपको चलता फिरता देखेंगे, और अलग लग परकार के विजन दर् होता हुआ, आज इनके साथ वैसा ही होने दें, प्रविशचि ये लोग, दर्शन पाएं प्रविश्ची आपके, आज मेरे परमेशर्ची प्रात्यां करता हूँ नोगों के लिए, ये आपके दर्शन पाएं, आप एनसे बात कीजिए, इनके समस्याहं, के सबंदी इनसे ब देखें अपने घड़ों में चलता फिर्टा ये आपके दर्शन पाएं परविश्व मसीजी परविश्व मसीजी पोहत्रात्मा के दुवारा आप इनसे बात कर लीजिए ये सरदूतों को देखें मेरे परमी शुर्ची पराता करता हूँ जितने भी हमारे बीच में लोग हैं सब पोहत्रात्मा के दुवारा आज से बातें करें पोहत्रात्मा जिन से बातें करें मेरे परमीशी जी पोहत्रात्मा के दुवारा जिन से बातें करें जो ये कह रहे हैं वो सारी परात्मा सुनी जाएं उनके उतर दीजिए आज मेरे प्रभुची इन्हें दर्शन दीजिए मेरे परमेश प्रभुची इनके सामने खड़ हो जाई ये प्रभुची आप जो स्टेज के उपर हैं इन्हें दखाई दीजिए प्रभुची आपका सुर्थ दूत उपर से नीचे नीचे से उपर सुर् इसलिए इन बच्चों को आप खातमे संपता हूं दयाकार मेरे प्रभु जी दयाकार परमेश वर्ची दयाकार मेरे परमेश वर्ची मेरे गवाई ये है कि मैं जब चर्च में आई तो मुझे अब पता चला कि पिछले संडे पास्टर जी ने बवीश दवानी की थी कि आज प्रभु दर्शन देंगे तो मैंने ना इग्नॉर सा कर दिया मैंने का ये तो हर संडे ही होता है हर संडे ही दर्शन मिलते हैं लेकिन मे को नहीं पता था कि आज मेरे साथ बहुत अद्बू दोने वाला है तो मैं बैठी हुई थी जैसे ही प्रातना शुरू ही तो प्रभु पास्टर जी कहते है कि प्रभु सब को दर्शन देंगे पहले ये पास्टर जी ने नहीं कहा था कि प्रभु हमारे बीच में उससे पहल लग परबु सच में आ घय है हमारे बीच में फिर बाद में मैं ने देखा कि पास्टर प्रभु का सीहासन यहां पे लगंगा हुआ है मैंने यहां पे लगा हो देखा फिर देखा कि वह सारे सवर्गदूत हैं यहां पे ज्वोंना उनके पास एक तुर ही फी अनुतनी कि मैं बहुत बेचेन थी उस दिन से प्रभु ने मुझे आज कहा बेटी में शांती हूं मैं तेरे घर में ठहह रहा हूं प्रभु ने मेरे घर पे ऐसी रोशनी दिखाई बहुत देर तक वो रोशनी चमकती रही मैं नहीं समझ बाई कि वो रोशनी क्या थी पर बाद में प्रभू ने मुझे कहा कि बेटी मैं चान्ती हो और बाद में मैं तेरे घर पे ठहरा हूँ मैंने सोच रही थी कि ये रोशनी क्या है क्या है बाद में मैंने देखा हमारे कमरे में प्रभू का सिहासन लगा वहां पे प्रभू बेटे हुए है प्रभू को बहुत बहुत अनेवाद। प्रभू ने मुझे बहुत अदुबुत दरसंदिये पहले तो बाद पहले तो वाज आरी कि देख तेरे लिए स्वर्ग खुल रहा है और चारो तरफ स्वर्ग दूदी स्वर्ग दिख रहे थे और बीच में रोसनी से दिखाई दे रही थी और वाज आरी थी कि ये देख पर मैं प्रभू का अद्बुत दर्शनों के लिए धन्यवाद करती हूं पहले मैंने परमेश्वर के दर्शन देखे तो मुझे लगा कि मेरा वैम है परमेश्वर ने मुझे नस्दीक से अपने दर्शन करवाए प्रभू की ब्ल्यू आइज ती और उसके बाद मेरे को इतनी बेड़े दिखाई दी और उसके बाद बाजर गरस्ते वे दिखाई दिए और इसके बाद जरने दिखाई दिए आलेलुया धन्यवाद पर्भू ने आज मुझे बोगतायता से दर्शन दिये इतने अच्छे दर्शन होए कि मैं पर्भू का बहुत बहुत धन्यवाद करती परभु जी ने यहने से सीड़ियों पर आये डूपटा सिर्पे और लंबे-लंबे बाल परभु जी के वाइट कपड़ों में आए और आके यहां बेठे और यहां से फिर सिर्थ पर बाद पर नहीं था जब परमिश्वर यहां से जा रहे थे तो इतनी अच्छी रोशनी से मर हैं अधियु आप शबी ने यहां से आँपया राव्ट हूट इसरी वाद खड़ी होई फिर मैंनो परभु जी दीखे मेरे कार्च चली भिर दे तुरे फिर दे मेरे कार्च मैंनो अख़्ा खुली आ तो भी पश्टर जी को ले तुरे फिर्दे देख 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 दे पर देखे परबू करते हैं इसलिए परबू का धन्यावाद करते हैं सबसे पहले मुझे यहां आसपा सारे स्वर्दूत ही दिखे और बहुत सारे आकाश में से स्वर्दूत उतरते हैं करते हो दिखे हैं मैं परबू का धन्यावाद करती हूँ यह अर्बू का धन्यावाद करती ओरад करती और वैंसे भिष है और शे। करती हो और मुझे आज सुगह पांच मुझे प्रादना करके सोई जैसे परमेसर अपने रूम में उपर आपने रूम पे फिर रहे है चर्च के ऊपर पूरी रोसनी के साथ परमेसर का मैं बहुत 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 बहु उच्छा करके पर मैं खड़ी नहीं फिर एक दम से जोर से बादल गर जेर मैं खड़ी हो गई और फिर बाद में जमें परेश करी थे और फुल सारी रोशनी ही रोशनी मुझे दिखाई दी में प्रभू का दन्यवाद करती हूं और प्रभू म webmas से कुछ बड़ा हाथ दिखा और उस हाथ में जैसे लहू बह रहा है बहुत और उस लहू सी पूरा चर्च भर रहा है और हम सब चर्च वाले उसमें डूब रहे हैं और पास्टर जी दिख रहे हैं इस मेज पे चलते हुए जैसे पास्टर जी चलते हुँ परभू जी थे पास्टर जी और मुझे घर में दिखे हैं परमेशुर पास्ट जी के रूप में जैसे बहुत बड़े बड़े थेले लाए हैं और मुझे अलग से दिया है और बच्चों को भी अलग से दे रहे हैं मैं परमेशुर का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूं हलेलुया त्रभुई ओज़ आए वेल से सब्यास सभी को जै मैं प्रभुगा बहुत भुख दन्यवाद कृती हूं कि आज बड़ा जलाल प्रमेशृर का यहां बहुत जादा रोशनी बहुत जलाल प्रमेशरृ का दिखाई दिया प्रमेशृर ने मुझे दर्शन दिया कि एक अगनी एक यसे गोमती होई जैसे कि आग आ रही है परमेश की गोल गोल जैसे घोमके और जहां स्टेज पर आके पास्ट जी को पर ठेहर गई है और मैं प्रभु का बहुत बहुत धन्यवाद करती हैं प्रमेशर का, हर जगह पे आस पास में जलाल जलाल प्रभु अगनी है अगनी दगाई दी, सब के उपर उतरती होई मैं प्रभू का धन्यवाद करती हूँ, प्रभू ने मुझे दर्शन दिये, जैसे यहाँ क्रूस है, और क्रूस पर प्रभू चड़े वे हैं, और उनके सीने से लहू बह रहा है, और वो मेरे उपर गिर रहा है, और प्रभू ने मुझे दर्शन दिये कि अकाश खुल गया, और प्रभू आ रहे हैं और साथ में मुझे परभू ने दर्शन डिया कि स्वयरग में प्रभू बेठे हैं सिंगा सन पर और प्रभू हमारा नियााद कर रहे हैं प me और कि ने मुझे दर्शन देए धन्यवाद वह खा लेलूगा सभी को जैम सी की मेरे गवाई यह कि जब पिछले संडे पासिज ने बोला था कि प्रभी यसमसी अपको अलग अलग तरीके से दर्शन देंगे तो उस कुझी में कि मेरगो यह हुआ कि बस जलदी से संडे तो जब हम आएं, तो जब अरादना स्टार्ट होई तो प्रभी इसमसी ने मुझे दर्शन दिये, प्रभी इसमसी के चारो राग थी और प्रभी इसमसी थे, प्रभू ने दर्शन दिये, और दूसरी बार जब पास्टिस ने बोला कि अलग-अलग तरीके से प्रभी इसमसी सारे बैन बायों को मेरी आग गवाई है अभी मेरी यहां पर परभू को देखा इधर बैठा था परभू यहां पर दिखाई दिखाई दिया मेरे को मैं आज इतनी पर मेरे को पता नी था मैं इतनी पपितर आतमा में बहर जाओंगी आज मेरे को पपितर आतमा से बहर के आज म और बहुत सी जगाओं से दवाई चलती रही और इनके जो सिरके बाल थे वो सारे बाल भी जो थे वो जड़गे थे इनके सारे लेकिन परभीश्य मसी के पास जब आए तो हम लोगों ने प्राथना की परभीश्य मसी ने चंगा किया इने और आप देखो बिल्कुल चंगे है इनके कैंसर था चाती में कैंसर था दूद के चाती में था तो यहां दूद वाली चाती में कैंसर था और परभीश्य मसी ने चंगा कर दिया परभीश्य का धने वाद करते हैं आज मेरे के तीन चक्क्रमे की इनन कर्मा जे कि अस तन नहीं जो फंड़ान जोतना हुप बगныं कि आख आइक हुझे अजिक टोने के अन्वेन या थो बैस ते या शूल दासनेEE प्रभु एश्यमसी करते हैं इस बैटी को ना आज दर्शन हुए परमिश्वर के और इनके गरपे न सरगदूत प्रभु जी के दर्शन हुए इसके लिए दन्यवाद करते हैं मैंने दर्शन देखा कि यहां पर पाश्चर जी के साथ परमिश्वर खड़े हैं मैंने दर्शन हुए पर प्रभु दन्यवाद कर दिया मैं ते लिए दास जो बोला है पर गार में टोर पेर रहे हैं प्रभु जी के दास बी टोर पेर रहे हैं दन्यवाद मैं कर दिया मैं पिता पर अज में परमिश्वर का दर्शन हुए जैसे यहां से दूत दिखे में बहुत सारे और परमिश्वर यहां श्रेट पर आए फिर यहां से सावे चलते फिर देखे वहां पे फिर दोबारा फिर में नहीं आए देखे मैं परमिश्वर का दन्यवाद कर था लेलुया अच्छे पैस्टर जी चाल रहे हैं पिछे प्रभु आतला के मोटे खड़े ने पास्टर प्रातना कार दे पिस्टर प्रभु जी पिछे खड़े ने में प्रातना कार दें पुछ स्टर प्रातना के में पिछे का दोच जी चाल रहार पिरोचे में पिर। झाल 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 झाल